पहले ये करते हैं। क्वेश्चन में कहता है द फॉलोइंग डिटेल्स बैंकर्स का है, कहता है operating leverage, ओहो operating leverage अब थ्री दे रखा है आपको operating leverage, ठीक है, और financial leverage टू दे रखा है, इंटरेस्ट चार्ज पर एनम दे रखा है कि भैया पूरे साल में जो इंटरेस्ट चार्ज होगा बीस लाख। कॉर्पोरेट टैक्स का मतलब यहाँ पे टैक्स से रिलेटेड ही है, और वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है परसेंटेज ऑफ सेल्स, मतलब जो भी सेल्स होगा उसका साठ। Prepare income statement of the company. तो सर इनकम स्टेटमेंट क्या होता है, जो मैं बनाता हूं हर बार उसको इनकम स्टेटमेंट ही बोला जाता है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो चलो मैं एक खाली खाली इनकम स्टेटमेंट बना देता हूं आपके लिए, खाली खाली इनकम स्टेटमेंट मतलब ब्लैंक इनकम स्टेटमेंट बना देता हूं, जिससे कि आपको लगे कि हाँ सर अब कुछ बन रहा है। और फिर उसमें जो जो जरूरत पड़ेगी मैं आपके सामने ढूंढ ढूंढ के फटाफट कर दूंगा। जो जो जरूरत पड़ेगी मैं आपके सामने ढूंढ ढूंढ के फटाफट फटाफट कर दूंगा। आ जाइए पर्टिकुलर, ये आ गया जी इनकम स्टेटमेंट, इनकम स्टेटमेंट, ठीक है। अब इनकम स्टेटमेंट में सबसे पहले क्या लेंगे सर, सेल्स, फिर उसमें से क्या माइनस करोगे आप, वेरिएबल कॉस्ट, फिर क्या निकल के आएगा, कंट्रीब्यूशन, फिर क्या माइनस करोगे, फिक्स कॉस्ट, फिर क्या निकल के आएगा, जिसको हमने प्रॉफिट भी बोला ई बी आई टी, फिर क्या माइनस करोगे, इंटरेस्ट माइनस करोगे, फिर क्या आएगा हमारा ई बी टी आएगा, फिर क्या माइनस करोगे, टैक्स करोगे माइनस, और फिर क्या आएगा, प्रॉफिट या ई ए टी आ जाएगा। और ये यहाँ तक पहुँचने को ही इनकम स्टेटमेंट बोला जाता है। तो अब हमें सवाल में क्या दे रखा है, इंटरेस्ट दे रखा है बीस लाख, तो इंटरेस्ट की जगह इंटरेस्ट लिखो। और क्या दे रखा है, टैक्स, टैक्स तो तब निकलेगा ना जब आपको क्या पता चलेगा, ईबीटी। वेरिएबल कॉस्ट साठ परसेंट, ये कैसे दे रखा है, तो नहीं दे रखा चीजें। अब हमें लेकिन दो चीजें हैं, operating leverage, financial leverage. अब सबसे पहले आप ये देखो कि ऑपरेटिंग या फाइनेंशियल किससे रिलेटेड कुछ जानकारी है, कुछ किससे रिलेटेड कुछ जानकारी है बताओ। ऑपरेटिंग में इन्वॉल्व देखा जाए कंट्रीब्यूशन अपॉन फिक्स कॉस्ट, क्या हमें फिक्स कॉस्ट दे रखा है?
नहीं दे रखा, और ना ही हमें ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट कहाँ से आया, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। क्या कंट्रीब्यूशन है? नहीं है। क्या ईबीआईटी है? नहीं है, तो ये तो बात नहीं बनेगी। फाइनेंसिंग leverage में क्या होता है? कॉन्ट्री ईबीआईटी डिवाइडेड बाय, अब ईबीआईटी ईबीटी में कहीं ना कहीं इंटरेस्ट इन्वॉल्व होता है। आप सोचो कहीं ना कहीं क्या इन्वॉल्व होता है। तो मैं अगर मैं आप डी अगर मैं आपको लिखूं, बताना कितने बच्चे मैं गलत लिख रहा हूं, E B I T divided by E B, अगर गलत हो तो फटाफट बोल देना। बताओ ये फॉर्मूला गलत लिखा है सही लिखा है? जो आपने सीखा है वही लिखा है या मैंने बदल दिया है? जो सीखा है वही लिखा है या बदल दिया है? वही बस नहीं, हाँ बस तरीका बदलने का स्टाइल चेंज कर दिया है, सही है, बस स्टाइल चेंज कर दिया, और इसलिए करा, मुझे मजबूरन करना पड़ा। अब अगर मैं रखूं डीसीएल कितना है, दो, sorry DFL, EBIT question mark नहीं पता, ऐसे ही रख देते हैं, डिवाइडेड बाय ईबीआईटी नहीं पता भाई, माइनस इंटरेस्ट पता है कितने लाख था। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, इसके नीचे एक मान लो, तो ये क्या आ गया ईबीआईटी। अब इस ईबीआईटी में से फिर 20 लाख करेंगे तो कितने बचेंगे, 40 लाख हो जाएगा ना माइनस का, और इधर आ जाएगा, हम इसको करेंगे तो ईबी, ये दो ईबीआईटी होगा, ठीक है, क्योंकि इसको इससे फिर इसको इससे और यहाँ ईबीआईटी। तो कहीं ना कहीं मैं इसको अगर आगे लेके चलूं तो हमारा जो आंसर आएगा ईबीआईटी इधर माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, तो ईबीआईटी क्या आ गया, 40 लाख आ गया। सभी बच्चों को ये समझ में आया कि ईबीआईटी 40 लाख कैसे आए? कमेंट फटाफट से बता दीजिए कमेंट में कि सभी स्टूडेंट को समझ में आया कि ये 40 लाख कैसे आया। आया? यस। अब आपको दूसरा फॉर्मूले की तरफ सोचो, कौन सा? डीओएल। डीओएल क्या बोलता है? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय, अब ईबीआईटी तो मिल गया हमें, अब सिर्फ कंट्रीब्यूशन निकालना है। तो मैं यहां को, यहां पे अब आगे बढ़ता हूं किस पे, डीओएल को लेके। तो कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी।
अब डीयूएल दे रखा है आपको तीन, इज इक्वल टू कॉन्ट्री को कॉन्ट्री छोड़ दो, ईबीआईटी की जगह पे फोर्टी लाख कर दो, डिवाइडेड बाय वन है तो तीन हो जाएगा। तो आप देखो कंट्रीब्यूशन आपका निकल गया, कंट्रीब्यूशन निकल गया हमारा चार तिया बारह, एक करोड़ बीस, एक सौ, एक सौ बीस लाख लिख देता हूं मैं, ठीक है ना, एक करोड़ बीस लाख में बहुत जीरो आ जाएंगे, एक सौ बीस लाख। अब हम कुछ डिटेल जो मिला है उसको भर तो ले, यहाँ पे ईबीआईटी पता चल गया क्या था, चालीस लाख, तो ये पता चल जाएगा हमें, कंट्रीब्यूशन पता चल गया कितना, यहां तक तो बातें पता चल गई है ना हमें। अगर यहां तक पता चल गया तो मैं यहां भी पहुंच सकता हूं, पहुंच सकते हैं नहीं पहुंच सकते? जी बिल्कुल पहुंच सकते हैं। टैक्स दे रखा है कितने, पचास परसेंट, ये देखो दस लाख, लेकिन अभी अधूरा है क्योंकि ऊपर से पूरी चीजें डिटेल फिल होनी चाहिए तब मानोगे आप पूरा है। अब कहता है वेरिएबल कॉस्ट जो है वो साठ परसेंट है। आप मुझे बताओ वेरिएबल कॉस्ट अगर साठ परसेंट है तो कंट्रीब्यूशन कितने परसेंट होगा? तो ये परसेंटेज के टर्म्स में बात करें तो ये कितने परसेंट होगा? सिखाया था आपको, सिखाया था या नहीं सिखाया था? मैं क्योंकि दो बैच में ना सेम सेम टॉपिक चल रहा है, मैं भूल जाता हूँ कई बार। बता दिया था चालीस है। अब चालीस परसेंट एक सौ बीस लाख है, तो आप मुझे बताओ कि भैया हंड्रेड परसेंट या कुछ भी निकाल लो, चाहे आपको ये सिक्सटी निकाल लो चाहे हंड्रेड निकाल लो। तो मैं क्या करूंगा, एक सौ बीस इंटू डिवाइडेड बाय, डिवाइड तो चालीस करूंगा, अगर आप सौ करोगे इंटू तो सेल्स पे पहुंच जाओगे, और अगर चालीस कर, साठ करोगे तो किस पे पहुंच जाओगे, वेरिएबल कॉस्ट। तो मैं सौ ही कर देता हूं, तो कितने हो गए, तीन सौ लाख। अब तीन सौ लाख और इसके बीच का डिफरेंस ले लो या फिर फॉर्मूला लगा के देख लो, आप जैसे मर्जी देखो, तो कितने आ जाएंगे, एक सौ बीस तो एक सौ अस्सी लाख। अब एक सौ अस्सी लाख और इस दोनों के बीच का भी डिफरेंस देख लो भैया, एक सौ बीस तो अस्सी लाख, बन गई बात। ऐसे तैयार हो गया धीरे धीरे करके हमारा इनकम स्टेटमेंट। डी और डीएफएल पूछ लेता तो, अगर डीएफएल पूछता तो हम तो यहीं बता देते, इतना तो कुछ करते भी नहीं, इन दोनों को सिर्फ क्या करते हैं मल्टीप्लाई करके बता देते, समझे। तो देखो ये bcom ऑनर्स में क्वेश्चन दो हज़ार तेरह में पूछा गया, और दो हज़ार तेरह में नहीं अभी भी आया था रिसेंटली, तो बुक के अंदर ज्यादा अपडेट नहीं करते कि कब कब पूछा गया, तो अभी भी रिसेंटली पूछा गया था ये क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा ना तो दस नंबर से कम का आएगा ही नहीं। लेकिन हाँ सिंपल, अगर आप बिल्कुल आपको सारी चीजें पता है, फॉर्मूला लगाते जाओगे तो होता जाएगा। तो देखो आज परसेंटेज ईपीएस वाला भी सीख लिया हमने, और जब फॉर्मूला दे दे तो कैसे, अभी एक पीछे गया था ना फॉर्मूला वाला, अब वो करेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा आपको। तो अब आ जाते हैं बैक वाले पे। पहले बता दो भाई डाउट, इसमें किसी बच्चे को डाउट, किसी स्टूडेंट को इसमें डाउट है तो बता दीजिए कमेंट फटाफट से, सर मेरा डाउट है।
Sir fix cost sir please please please, fix cost में डाउट है बच्चों को। फिक्स कॉस्ट इन दोनों के बीच का डिफरेंस हो गया, देखो इन दोनों का एक बीस और ये चालीस पता था, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, ये ये डिफरेंस है, कुछ और मत समझ लेना, ये डिफरेंस लिखा है मैंने, इसको समझ नहीं आया। अस्सी लाख, हाँ अस्सी लाख ही है, आपने अमाउंट में लिख दिया उन्होंने। किसी स्टूडेंट को डाउट
चेक तो नहीं करोगे ना डेटा
नहीं? कल करूंगा, हाँ
उसमें से एक पार्ट रहेगा।
ठीक है, कल देखूंगा, सुबह ही देखूंगा। तो sir D U L please explain again, बच्चों को कहना है सर एक बार और एक्सप्लेन कर दें, तो एक्सप्लेन करने से अच्छा मैं मिटा के दोबारा कर दूं, ये नहीं मिटाऊंगा, ये वाला हिस्सा मिटा दूं क्योंकि यही एक्सप्लेन करना है। तो अब मुझे ये बता दीजिए, क्योंकि आगे तभी बढ़ेंगे जब आप सभी को समझ में आ जाएगा। हाँ, और इधर भी काट देते हैं। चलिए इसको नहीं मिटा रहा क्योंकि इसको अब ये बताइए सभी बच्चे को अगर ये वाला पार्ट समझ में आ गया तो यस बोल दीजिए फटाफट, फिर हम इसको आगे आएंगे। पहले ये वाला समझ में आ गया हर बच्चे को, हर एक स्टूडेंट को ये वाला पार्ट समझ में आ गया। जो स्टूडेंट कह रहे थे कि सर एक्सप्लेन अगेन, जैसे दिया का था सर DOL बता दीजिए, और अर्पित का था सर एक्सप्लेन अगेन कर दीजिए, तो जो बच्चे बोल रहे थे मेरा डाउट है वो प्लीज़ कंफर्म कर दें कि ये वाला पोर्शन आपका आ, मतलब क्लियर है या नहीं है, फिर हम आगे बढ़ सकते हैं। अर्पित यस। अब हम डेटा उठाना चालू करते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब सबसे पहले हमें क्या मिल गया, चलो यहां से ऊपर से स्टार्ट करते हैं। मैंने बीच ऊपर में गए तो शायद कंफ्यूजन, सेल्स नहीं पता, वेरिएबल कॉस्ट नहीं पता, कॉन्ट्री पता है, कितना है कंट्रीब्यूशन 120, कॉन्ट्री के बाद फिक्स कॉस्ट नहीं पता, ईबीआईटी पता है, कितना है ईबीआईटी हमारा 40। तो सर मुझे बताओ इन दोनों के जो बीच में फासला रहा होगा फिक्स रहा होगा, जो कि क्या निकला हमारा 80 लाख। इंटरेस्ट पता है कितना है हमारा 20 लाख, क्या निकला ईबीआईटी निकला, ईबीआईटी कितना आ गया हमारा 20 लाख। टैक्स कितने परसेंट है 50% है, तो इसका 50% क्या हो गया 10 लाख, तो ये आ गया हमारा 10 लाख। अब पहले यहां तक मुझे क्लियर कर दीजिएगा सर, अब सीधा सीधा चले हो, अब मुझे समझ में आ गया या नहीं आया, फिर मैं बस जस्ट एक ऊपर का एक स्टेप करके ऊपर बढ़ जाऊंगा मैं। बताइए यहां तक क्लियर है? Yes sir. तो अब हमें पता है कि भैया ये 60% वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज है, तो जब ये 40% है, ये तो आपको बताया ही है, तो वेरिएबल कॉस्ट कैसे निकालोगे पता है 120 इंटू में 60 डिवाइडेड बाय 40, जो कि निकल के आ जाएगा 180।
तो अगर इसमें 180 जोड़ दो तो वैसे ही 300 लाख आ जाएगा। अगर आप यहाँ से ऐसे निकालना चाहते हो 120 इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाय 40, तब भी आ जाएगा आपको। आपकी इच्छा है कैसे निकालते हो, डिफरेंस लेके काम चला लोगे, या आपको लगता है कि नहीं तो मैं तो फॉर्मूला लगा के दिखाऊँगा, तो फिर फॉर्मूला लगा के कर लो आप। ये 300 लाख है, ठीक है, यस क्लियर। चलिए।